दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती को लेकर, जहां से दो नए नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। इसके अलावा खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के विज्ञापन के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट जो कि LT grade शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में होगी, इसके अलावा AIDED JUNIOR को लेकर एक एक करके सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती एक ऐसी भर्ती देखने के लिए मिलती है जो कि छात्रों की ड्रीम जॉब होती है। बीएड और बी, माफ़ कीजिए बीटीसी तो नहीं, बीएड करने वाले अभ्यर्थी जो कि कहने की शिक्षक बनते हैं, उनको अगर अधिकारी बनने का मौका मिल जाए सिर्फ बीएड के आधार पर, तो इससे ज़्यादा सोने पर सुहागा नहीं हो सकता। इसीलिए खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती छात्रों की ड्रीम जॉब मानी जाती है। पदों की संख्या बेशक यहाँ से कम निकलती है। उसी के संबंध में आज की तारीख में दो नए नोटिफिकेशन जारी किए गए। पिछले साल 2019 के अंदर इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया था एक बार लगभग 319 पदों पर, लेकिन भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया, परीक्षा हो गई, नियुक्ति हो गई, लेकिन उस समय पे आप सभी के जो कट ऑफ अंक हैं वो जारी नहीं किए गए थे। छात्रों के प्राप्तांक जारी नहीं किए गए थे कि भाई आपको खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती में कितने नंबर मिले थे। ये आप अगर वेबसाइट पे देखना चाहते थे तो आपको देखने के लिए नहीं मिला था। लेकिन आज 20 सितंबर 2022 की तारीख में खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि खंड शिक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा 2019 से संबंधित अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उनके प्राप्तांक एवं अंतिम चयनित अभ्यर्थियों की श्रेणीवार कट ऑफ आयोग की वेबसाइट U P P S C dot U P dot N I पे एन आई सी के ऊपर 20 सितंबर 2022 को, इसके अलावा 27 सितंबर 2022 तक यहाँ से उपलब्ध आपको देखने के लिए मिलेगी। जो भी अभ्यर्थी चेक करना चाहते हैं अपने अनुक्रमांक नंबर के साथ में चेक कर सकते हैं। इसके बाद में किसी प्रकार का कोई भी विचार किया जाएगा, मतलब विचार नहीं किया जाएगा। नीचे आप सभी के सामने अजय कुमार तिवारी परीक्षा नियंत्रक के सिग्नेचर। अब जो अभ्यर्थी नई खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के अंदर बैठना चाहते हैं या फिर जो पुराने अभ्यर्थी हैं, उनको ये देखना बहुत आवश्यक है। क्यों आवश्यक है, यहाँ से आप सभी देख सकते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के अंदर पिछली बार कट ऑफ कितना गया था तो वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। हाईएस्ट दो सौ उनतालीस देखने के लिए मिलता है और जो न्यूनतम आपका होता है वो 208 के समथिंग रहा था, ठीक है। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस की अगर बात की जाए तो 205 देखने के लिए मिला, एक सौ अठानवे आप सभी के सामने है। मतलब इधर की तरफ जो आपको देखने के लिए मिलता है वो अधिकतम है और जो इधर की तरफ है वो आपको न्यूनतम देखने के लिए मिलता है। अब इसी के आधार पर आप लोग यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसका कट ऑफ कितना गया था। अंदाज़ा क्या, कट ऑफ ही आप सभी यहाँ से देख पा रहे हैं। न्यूनतम की हम ज़्यादा बात करेंगे क्योंकि कम से कम कट ऑफ वही मेन होता है। अगर बात की जाए ईडब्ल्यूएस की केस के अंदर तो वो आपको कट ऑफ देखने के लिए मिलता है एक सौ अठानवे।
ओबीसी की अगर बात की जाए तो उनका कट ऑफ आपको 203 देखने के लिए मिलता है। सेम अगर जब हम बात करते हैं यहाँ पे अनुसूचित जनजाति एक सौ सतासी, एसटी की बात की जाए एक सौ सत्तावन, डीएफएफ की बात की जाए तो एक सौ पचानवे, भूतपूर्व सैनिक की बात की जाए तो एक सौ इक्यासी, इसके अलावा दिव्यांग की अगर बात की जाए तो एक सौ अठासी। ये न्यूनतम कट ऑफ है, उसके साथ में अधिकतम कट ऑफ भी लिखा हुआ है, आप चाहें तो इसको यहाँ से देख भी सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ से कट ऑफ के अलावा, क्योंकि पिछली बार 319 पद देखने के लिए मिले थे। अब बात की जाए नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में। नई भर्ती के विज्ञापन के पदों की अगर संख्या की बात की जाए तो 200 प्लस आपको देखने के लिए मिलेगी। पदों की संख्या 250 भी हो सकती है, लेकिन अभी तक यहाँ पे अगर बात की जाए जो अधियाचन मिले हैं वो 200 प्लस देखने के लिए मिले हैं। 200 से लेकर 250 के बीच में आप मान करके चलें। नई भर्ती का विज्ञापन कब जारी होगा, लगातार अभ्यर्थी इसका इंतजार कर रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सामने भी इसको लेकर जानकारी देखने के लिए मिली है कि नई भर्ती को लेकर खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती में पिछली बार क्या हुआ था, जब इसका विज्ञापन जारी हुआ था तो योग्यता विवाद को लेकर बीटीसी छात्रों के माध्यम से याचिका दाखिल की गई थी, क्योंकि वहां पे लिखा हुआ था बीएड वाले अभ्यर्थी, इसके अलावा एलटी वाले अभ्यर्थी और इसके समकक्ष जो भी हैं। तो यहाँ पे हर एक भर्ती के अंदर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग समकक्ष के विवाद को खत्म करने में लगा हुआ है। सेम खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती के अंदर LT grade शिक्षक भर्ती की तरह समकक्ष की योग्यता को लेकर शासन से दिशा निर्देश मांगे हैं। अगर शासन से दिशा निर्देश मिल जाते हैं तो उसके बाद में खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। मतलब यहाँ से यूपीपीएससी का कहना है कि वो यहाँ से समकक्ष योग्यता से संबंधित जो भी यहाँ से विवाद हैं उनको क्लियर करने के बाद ही BEO भर्ती का विज्ञापन जारी करेंगे। ये बात हो जाती है खंड शिक्षा अधिकारी के बारे में। बाकी समय समय पे जो अपडेट होगी वो आपको मिलती रहेगी। बात कर लेते हैं नई LT grade शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के लिए। आप जानते हैं कि LT grade शिक्षक भर्ती के अंदर भी योग्यता का विवाद लगा हुआ था, अब वो खत्म हो चुका है, लेकिन नई भर्ती का विज्ञापन जारी होने के लिए आप सभी के सामने पदों की संख्या अलग-अलग देखने के लिए मिल रही है। उसी के संबंध में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि LT grade शिक्षक भर्ती का विज्ञापन अक्टूबर माह के अंदर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से जारी होगा। अब इस विज्ञापन को लेकर अभ्यर्थियों के मन में काफ़ी संशय देखने के लिए मिलते हैं। हाल ही में आप सभी के सामने सुबह के समाचार पत्रों में आपको जानकारी देखने के लिए मिली थी कि LT grade शिक्षक भर्ती की अगर बात की जाए तो सात हज़ार चार सौ इकहत्तर पदों पर देखने के लिए मिलेगी। कुछ अभ्यर्थियों ने कहा कि सर अभी तो विज्ञापन आया नहीं, उससे पहले ही पदों की संख्या कम हो रही है और धीरे धीरे पदों की संख्या और कम ना हो जाए। उसी के संबंध में नीचे लिखा हुआ है कि राजकीय माध्यमिक विद्यालयों के लिए, इसमें मैं आपको डिटेल में बता दूं कि पदों की संख्या आपकी बारह हज़ार ही देखने के लिए मिलेगी और उसकी वजह क्या है वो भी मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिलता है कि अगर बात की शिक्षा निदेशालय के माध्यम से राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में रिक्त पदों का विवरण जुटाकर भर्ती के लिए अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भेज दिया गया है। कुल पदों की संख्या सात हज़ार चार सौ इकहत्तर अधियाचन भेजा गया है।
जिसमें प्रवक्ता के 2215 पद हैं और यहाँ पे LT grade के 5256 हैं। इसी को लेकर अभ्यर्थी कह रहे थे कि कल तक तो LT grade की भर्ती ज़्यादा पदों पे आई थी, अब कम कैसे हो रहे हैं? तो कम नहीं हो रहे हैं, उसकी वजह आपको नीचे देखने के लिए और मिल जाती है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि प्रदेश में पुरुष और महिला दोनों संवर्ग की मिलाकर 19,300 पद स्वीकृत हैं, जिसमें से बारह हज़ार दो सौ चौरानवे कार्य कर रहे हैं, लेकिन सात हज़ार छः पद यहाँ से खाली हैं। तो जितने पद खाली होंगे उतने पदों पर ही विज्ञापन जारी होगा। हो सकता है कि यूपीपीएससी के पास में दो अलग-अलग अधियाचन भेजे जाएं, ठीक है। तो इस बात को लेकर ऐसा नहीं है कि LT grade भर्ती के अंदर पदों की संख्या पाँच हज़ार हो गई है, पदों की संख्या सात हज़ार ही है क्योंकि इतने पद खाली हैं, ठीक है। दूसरा, उप शिक्षा निदेशक एमपी सिंह के माध्यम से अगर बात की जाए यहाँ पे जो आप सभी के पद खाली हैं, पाँच हज़ार दो सौ छप्पन पदों के लिए अधियाचन जिलों से प्राप्त हुआ है और इसी के आधार पर भेज दिया गया है। अभी इसमें आपको और संशोधन देखने के लिए मिलेगा। तो ये बात हो जाती है LT grade की पोस्ट वाइज वेकेंसी के बारे में। थोड़ी सी बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रवक्ता भर्ती को लेकर। प्रवक्ता के बारे में लिखा हुआ है कि नौ हज़ार चार सौ तिरसठ पदों पर स्वीकृत पद हैं, जिसमें से प्रदेश के अंदर अगर बात की जाए तो पाँच हज़ार एक सौ उनतीस पद खाली हैं। इसमें से सिर्फ जो अधियाचन भेजा गया है वो दो सौ, मतलब माफ़ कीजिए, दो हज़ार दो सौ पंद्रह पदों का भेजा गया है। इसका मतलब साफ है कि LT grade शिक्षक भर्ती और प्रवक्ता के अंदर पदों की संख्या बारह हज़ार सौ से ज़्यादा खाली है, लेकिन जो अधियाचन भेजे हैं वो अभी कम भेजे हैं। आने वाले समय के अंदर इसमें संशोधन करते हुए अधिक पदों पर अधियाचन भेज दिए जाएंगे और जो जानकारी आपको दी गई थी उसी के आधार पर नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर। AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर लगातार नई मोड़ देखने के लिए मिल रहे हैं। दो से तीन दिन पहले मैंने आप सभी को जानकारी भी दी थी कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर पीएनबी एक बड़ा फैसला ले सकती है जो कि संबंधित होगा इनवैलिड सीरीज के बारे में या फिर इनवैलिड रिजल्ट को लेकर। बहुत सारे छात्रों का इनवैलिड रिजल्ट देखने के लिए मिला था, कई छात्रों ने प्रत्यावेदन दिए थे AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के लिए। अब पीएनबी के माध्यम से एक बार फिर से उनका जो उलटफेर है वो कर दिया गया है, क्योंकि पीएनबी अपनी गलतियों को मान ले इतनी आसानी से होता नहीं है। बहुत सारे अभ्यर्थी जो दावा कर रहे थे उनकी ओएमआर के अंदर गलतियां हैं या फिर गलतियां नहीं हैं, उन्होंने ओएमआर चेक करने के लिए पीएनबी पर दबाव बनाया तो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के माध्यम से ज़्यादा नहीं कुछ अभ्यर्थियों की ओएमआर को चेक करवाया गया, जिसकी इमेज भी आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी, जहाँ पे अभ्यर्थी पीएनबी दफ्तर पहुंचकर अपनी ओएमआर को चेक करवाते हुए दिखाई दिए। इसमें से कुछ अभ्यर्थियों की ओएमआर को देखा गया तो वहाँ पे कहीं ना कहीं पीएनबी के माध्यम से कई गलतियाँ बता दी गई। उन्होंने कहा कि जो आपने गोले गाले किए हैं वो आपको या फिर तो आधा कर दिया है या फिर आधा ऊपर कर दिया है। इस प्रकार की यहाँ से कहीं ना कहीं उन्होंने एक्सक्यूज़ देते हुए अभ्यर्थियों को वापस मोड़ दिया। एक बार फिर से कहीं ना कहीं इनवैलिड रिजल्ट को लेकर मामला फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अभ्यर्थियों ने दावा तो किया था कि उनकी ओएमआर सही है, लेकिन बाद में जब पीएनबी ने उनकी ओएमआर दिखाई तो यहाँ पे पीएनबी ने उनकी ओएमआर के अंदर ही गलतियाँ निकाल दी और उसके आधार पर जो मूल ओएमआर थी उसको दिखाते हुए ये कहा गया। फिलहाल अगर बात की जाए तो AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर जो विवाद है वो एक बार फिर से न्यायालय में जाएगा और वहीं से हल होगा। पीएनपी ने जो ओएमआर दिखाई है उसके अंदर गलतियां बताते हुए अभ्यर्थियों की बातें नहीं मानी है। अब कोर्ट में क्या होगा इसका इंतजार है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें।